हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे measurement of boiling point elevation के बारे में। इसके लिए हम Landsberger Walker method को यूज करेंगे। देखिए, इस मेथड को सबसे पहले Landsberger ने इंट्रोड्यूस किया था और बाद में वॉकर ने इस मेथड में मॉडिफिकेशन किए थे। अब बात करते हैं इस मेथड में यूज किए जाने वाले एपरेटस के बारे में। तो ये एपरेटस कुछ पार्ट से मिलकर बना हुआ होता है, जिनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं इनर ट्यूब की, जिसको इस डायग्राम में पिंक कलर से रिप्रेजेंट किया हुआ है। अब इस इनर ट्यूब में एक हॉल होता है और ये ग्रेजुएटेड होती है, मीन्स इसमें एमएल के अकॉर्डिंग मार्क बने हुए होते हैं। फिर दूसरा पार्ट हो जाएगा बॉइलिंग फ्लास्क, जिसके थ्रू हम सॉल्वेंट वेपर को ग्रेजुएटेड ट्यूब या इनर ट्यूब में सेंड करते हैं। देखिए, बॉइलिंग फ्लास्क को यहाँ अटैच करते हैं और जो वेपर्स होती हैं उसको इस येलो ट्यूब के थ्रू इनर ट्यूब में भेजते हैं। अब इस येलो ट्यूब के एंड पर एक बल्ब लगा होता है जिसमें कई सारे होल्स होते हैं, जिसको हम रोज हेड कहते हैं। ये यहाँ पर होता है। फिर इस एपरेटस का नेक्स्ट पार्ट हो जाएगा ये आउटर जैकेट या आउटर ट्यूब, और ये ट्यूब इस इनर ट्यूब से इस हॉल के थ्रू वेपर्स रिसीव करती हैं। फिर नेक्स्ट पार्ट हो जाएगा यहाँ पर लगा हुआ थर्मोमीटर, जिसमें 0.01 केल्विन की रीडिंग होती है और इस थर्मोमीटर को इनर ट्यूब के सॉल्वेंट या सॉल्यूशन में डिप किया जाता है। अब बात करते हैं प्रोसीजर की। तो देखिए, सबसे पहले इस ग्रेजुएटेड इनर ट्यूब में सॉल्वेंट को फिल किया जाता है। उसके बाद इसी सॉल्वेंट को फ्लास्क में बॉयल किया जाता है और वेपर्स को इस ट्यूब के थ्रू सॉल्वेंट में भेजा जाता है। अब वेपर्स की वजह से इनर ट्यूब का सॉल्वेंट बॉयल होगा और जब सॉल्वेंट बॉयल होना स्टार्ट होगा और टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाएगा तो उस केस में हम इसका boiling point नोट कर लेंगे। अब इसके बाद यहाँ से वेपर्स की सप्लाई कट की जाती है और इस इनर ट्यूब के हॉल के थ्रू एक सॉल्यूट की पैलेट जिसका वेट हमें नोन होता है वो डाली जाती है। अब सॉल्यूट और सॉल्वेंट मिलकर इस इनर ट्यूब में सॉल्यूशन बना देते हैं। फिर इसके बाद वापस यहाँ से सॉल्वेंट की वेपर्स को इनर ट्यूब के अंदर भेजा जाता है और जब सॉल्यूशन बॉयल हो जाता है तो उसका boiling point मेजर कर लेते हैं। फिर इसके बाद वेपर्स की सप्लाई को कट ऑफ कर देते हैं और थर्मोमीटर और रोज हेड ट्यूब को निकालकर उस सॉल्यूशन का वॉल्यूम फाइंड आउट कर लेते हैं।
अब इस तरह से सॉल्वेंट और सॉल्यूशन के boiling पॉइंट्स में जो डिफरेंस आता है उसकी हेल्प से हम सॉल्यूट के मॉलिक्यूलर वेट को फाइंड आउट कर सकते हैं, जिसका फॉर्मूला ये हो जाएगा। यहाँ पर के बी हो जाएगा molal elevation constant, del T B हो जाएगा elevation in boiling point, W one हो जाएगा सॉल्वेंट का वेट और डब्ल्यू टू हो जाएगा सॉल्यूट का वेट।